हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चलिए आज हम होली स्पेशल पर बनाएँगे चावल के आटे से पापड़। ये बहुत जल्द बन जाते हैं। तो इस कटोरी से नाप कर हम डेढ़ कटोरी चावल का आटा लेंगे और इसमें नमक डाल देंगे। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। तो इसमें हम पानी डालकर इसका हम बैटर पहले तैयार कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, ये बहुत जल्द बन जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें। और हम हर साल बनाते हैं तरह तरह के पापड़ बनाते हैं फ्रेंड्स। आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से इसका घोल पहले तैयार कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो ये देखिए, बैटर तैयार हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे हरी धनिया पत्ती और इसमें डाल देंगे रेड चिली। अगर पसंद है तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने अच्छे से बैटर को तैयार कर लिया है। ये देखिए, अब इधर हमने पानी रख दिया है उबलने के लिए। तो ये पानी हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। देखिए, उबल रहा है। तो अब इसमें हम इस बैटर को डाल देंगे। ये देखिए, और चम्मच की मदद से इसको चलाते जाइएगा, नहीं तो क्या है कि इसमें लम्स पड़ जाएँगे। तो ये देखिए, अब इसको हम पका, ये देखिए, चलाते हुए भी लम्स पड़ गए हैं। तो इसको थोड़ा हाथ से मैश कर लेंगे। तो ये देखिए, इसी तरह से इसको पका लेना है। इस तरह से क्या है कि जल्दी हो जाता है, पानी गर्म रहता है तो। तो ये देखिए, ये अच्छे से पक चुका है, क्योंकि पानी उबलते हुए पानी में डाला था हमने। तो इसको ज़्यादा देर गैस पे रखने की ज़रूरत नहीं है, तब इसको हम उतार लेंगे। अब फ्रेंड्स, हम यहाँ छत पर आ गए हैं। तब हम इसी चूड़ी की मदद से हम पापड़ बनाएँगे। इस तरह से क्या है कि गोल गोल अच्छे से बन जाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बैटर थोड़ा हमारा गाढ़ा हो चुका है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए, अब हम इसी चूड़ी में डाल देंगे। इस तरह से एक साइज़ की बनेंगी पापड़। देखिए, इसी तरह से सारी चूड़ियों में डालते जाएँगे। ये देखिए फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए, और इसी तरह से अपने घर पे भी बनाइएगा, ये बहुत जल्द बन जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें बनाने में। तो ये देखिए, इसी तरह से हम सारे पापड़ को चूड़ी की मदद से बना लेंगे। तो ये देखिए, अब चूड़ियों को हम निकाल लेंगे, अब दूसरी जगह पे रखेंगे। ये देखिए, तो इसी तरह से सारे पापड़ को हम बनाते जाएँगे। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे पापड़ बना लिए हैं। और ये करीब तीन चार दिन की धूप इसमें लगानी पड़ेगी। ये तीन चार दिन में ही सूखेंगे, क्योंकि पापड़ थोड़े मोटे हैं। ये सूखेंगे तो पतले हो जाएँगे। तो ये देखिए, अभी ये दूसरे दिन ही इसको हम पलटेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हम दूसरे दिन आ गए हैं छत पे। तो ये देखिए, ये पलटने लायक हो चुके हैं। तो अब इसको हम पलट देंगे। ये देखिए, ये बहुत आसानी से निकल जा रहे हैं। ये देखिए तो इसी तरह से सारे पापड़ को हम पलट देंगे। तीन चार दिन की धूप इसमें लगा देंगे। ये देखिए, सारे पापड़ पलट दिया है। ये देखिए तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारे पापड़ अच्छे से सूख चुके हैं। हमने तीन चार दिन की धूप लगाई थी। तो चलिए अब इसको हम तल लेते हैं। अब फ्रेंड्स, ये देखिए हमने कुछ लंबे साइज़ में बना लिए थे। तो इधर हमने कढ़ाई में तेल डाल दिया है रिफाइंड। अब इसको हम एक एक करके तल लेंगे। तो ये देखिए, ये बहुत अच्छे से फूल जाते हैं और बहुत ही कुरकुरे बनते हैं ये। तो ये देखिए, अब इसको हम निकाल लेंगे। इसी तरह से सारे पापड़ को तल लेंगे। अब फ्रेंड्स, इसको बनाइएगा ज़रूर, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसको चाय के साथ सुबह शाम बनाकर चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पापड़ को तल लिया है। अब इसको चाय के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही कुरकुरे बने हुए हैं पापड़ हमारे। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलेंगे नए वीडियो के साथ। Thank you.